तो हम मांग करते हैं व्हाइट पेपर आए प्रोक्योरमेंट पे, पीडीएस पे, और साथ में संयुक्त किसान मोर्चा से और किसान आंदोलन से जो एमएसपी की लीगल गारंटी की जो का समझौता था उसके अनुसार कमेटी गठित हो, एमएसपी के को लीगल अमली जाना पहचाना पहनाया जाए। और जब तक ये नहीं होता हम देश के किसान के साथ हैं। 18 जुलाई पार्लियामेंट सेशन संसद सत्र जब से शुरू हो रहा है, संयुक्त किसान मोर्चा 18 से 31 तक पूरे देश में विश्वासघात सेमिनार कर रहा है। हम, हमारा पूरा नैतिक समर्थन उनके विश्वासघात सेमिनार्स को भी रहेगा, किसान आंदोलन को भी रहेगा, किसान की मांगों को भी रहेगा। मैं इसको अनाज संकट कहूंगा। कृषि संकट, अनाज संकट दोनों जुड़े हुए हैं। और अनाज संकट देश में ये आया है 50 साल के बाद, तो इसके लिए कोई जिम्मेदार है तो ये सरकार जिम्मेदार है। मैं आपको बताना चाहता हूं उदाहरण के तौर पे 2014 में गेहूं बिक रहा था 1600 रुपए क्विंटल। मैं हरियाणा की बता रहा हूं, 2014 की बात। गन्ना बिक रहा था 311 रुपए क्विंटल। धान जो बाद एक्सपोर्ट उस टाइम धान पहुंचा था 5000 6000 क्विंटल तक भी। अगर आमदनी दुगनी होती तो इनका भाव दुगना होना चाहिए था, 311 का 622 होना चाहिए था, गेहूं का 1600 से बढ़कर 3200 होना चाहिए था, तभी आमदनी दुगनी होगी। बात से तो आमदनी दुगनी होगी नहीं। 22 तक वायदा था कि 22 तक आमदनी दुगनी करेंगे। अब भाव तो बढ़ा नहीं, गेहूं दो, दो हजार क्विंटल में मुश्किल से पहुंचा, जैसे मैंने आपको बताया। मौका था इस बार, बाहर प्राइस था अंतर्राष्ट्रीय बाजार में।